Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएँगे सिंपल और आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी मैगी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए, हम इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। ये मैंने दो लहसुन की कलियों को बारीक काटा हुआ है। एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए प्याज को भूनेंगे। जैसे ही प्याज हमारे सॉफ्ट हो जाए, हम इसमें एक ग्रेट किया हुआ टमाटर डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। इस तरह टमाटर ग्रेट करके डालने से मैगी बहुत ही टेस्टी बनती है। कुछ सेकंड के लिए टमाटर को भी हम भून लेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। ये मैंने लाल कश्मीरी मिर्च का यूज़ किया है, यह तीखी बिल्कुल भी नहीं होती, इससे मैगी में कलर बहुत ही बढ़िया आता है। कुछ सेकंड के लिए इसे पकाएँगे। अब हम इसमें दो मैगी के हिसाब से डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे। मैगी मसाला डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें अपनी मैगी डाल देंगे। ये मैंने दो मैगी का यूज़ किया है और मैगी को हम बनने देंगे। मैगी के साथ हम एक बढ़िया सी चाय भी बनाएँगे जो कि हमारे मैगी के टेस्ट को डबल कर देगी। इसे हम दूसरी गैस पर बनने के लिए रख देते हैं, तब तक हम चाय बना लेते हैं। चाय बनाने के लिए एक कप हम इसमें पानी डाल देंगे और पानी को हम बॉईल होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पानी में बॉईल आ गया है। इस स्टेज पर हम इसमें कुटी हुई अदरक और इलायची डाल देंगे। अगर आप सर्दियों में चाय बना रहे हैं तो तुलसी का पत्ता भी इसमें कूट कर डाल सकते हैं, इससे भी चाय बहुत ही टेस्टी बनती है। ये मैंने अदरक और इलायची का यूज़ किया है। इसे अच्छे से कूट कर डालेंगे। थोड़ी सी अदरक और इलायची को हम बचा लेंगे, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे ढक देंगे ताकि अदरक और इलायची का फ्लेवर पानी में अच्छे से आ जाए और मैगी को हम इस तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैगी हमारी 90 परसेंट तक कुक हो गई है। इस स्टेज पर हम इसमें आधा छोटा चम्मच बटर डाल देंगे। बटर डालने से मैगी का टेस्ट डबल हो जाता है। बटर के मेल्ट हो जाने तक दो से तीन मिनट के लिए मैगी को हम इसी तरह पकने देंगे।
मैगी हमारी रेडी है। इसे हम साइड में रख देते हैं। तब तक हम अपनी चाय बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, पानी का कलर चेंज हो गया है। अदरक और हरी इलायची का फ्लेवर अच्छे से पानी में आ गया है। अब हम इसमें चाय पत्ती डाल देंगे। जो चाय पत्ती आप यूज़ करते हैं वह डाल सकते हैं और दो चम्मच हम इसमें चीनी डाल देंगे। ये मैंने खांड का यूज़ किया है, आप इसके जगह चीनी भी डाल सकते हैं। अच्छे से हम इसे बॉईल होने देंगे। पानी में अच्छे से बॉईल आ गया है। अब हम इसमें सवा कप दूध डाल देंगे, क्योंकि हमने एक कप पानी का यूज़ किया था और पानी उबलते उबलते थोड़ा कम हो गया है। सवा कप हम इसमें दूध डाल देंगे, जिससे कि हमारी दो कप चाय रेडी होगी। और इसमें बॉईल आने का वेट करेंगे। अब गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और चाय को बॉईल होने देंगे। इस तरह से दो से तीन मिनट हम चाय को अच्छे से बॉईल करते रहेंगे ताकि चाय हमारे अच्छे से पक जाए। उबाल आने पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हिलाते हुए हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकाएँगे। इससे हमारी चाय बहुत ही टेस्टी बनती है। अब लास्ट में जो अदरक और इलायची हमने बचाई थी वह डाल देंगे। इससे चाय का टेस्ट डबल हो जाता है। फ्रेंड्स, चाय तो आप भी बनाते ही होंगे। एक बार इस तरह से चाय बना लेंगे तो बार बार ज़रूर बनाएँगे। आपको भी चाय बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको लौंग का फ्लेवर पसंद है तो एक लौंग भी कूट कर डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया चाय हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम छान लेंगे। और गर्मा गर्म मैगी भी हमारी बनकर रेडी है, इसे भी प्लेट में हम निकाल लेंगे। चाय और मैगी को हम गर्मा गर्म इंजॉय करेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching, good bye.